नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप Microsoft paint को देखने वाले हो। Microsoft paint जिसे शॉर्ट में MS paint भी बोलते हैं। जैसा कि हम लोग MS paint के ट्यूटोरियल को देख रहे हैं, MS paint के ट्यूटोरियल को देखने के क्रम में हम पीछे के दो वीडियो में आपको होम टैब के अंदर कलर्स, शेप, टूल और साथ ही आपको जितना भी बेसिक नॉलेज होता है वो सारा नॉलेज को आपको बताया गया है। आप वीडियो नंबर थ्री को देखने से पहले वीडियो वन और वीडियो टू को अच्छे तरीके से देख लें। पिछले क्लास में हमने सारे टूल्स के ऑप्शन को देख लिया था। इस वीडियो में इमेज के जितने भी आपको ऑप्शन है सारे ऑप्शन को बताया जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे सिलेक्शन पे क्लिक करो, तो सिलेक्शन पे क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहे हैं। सबसे पहला जो है आपका रेक्टेंगुलर सिलेक्शन, यानी ये आपका रेक्टेंगुलर टाइप से सिलेक्ट करेगा। जैसे अभी हम को सिलेक्ट करते हैं और इस तरीके से जी नाइन को सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, सिलेक्ट कर लिया गया है। आपको बता दें कि MS Paint में आप जब भी सिलेक्ट करके ये आपका चारों साइड जो डॉट दिख रहा है ये आपका सिलेक्टेड है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इस पर लेफ्ट क्लिक प्रेस करके आप इसे जहाँ भी चाहो ले जा सकते हो। तो ये आपका क्या हो चुका है, कट हो चुका है यहाँ से। नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो है फ्री फॉर्म सिलेक्शन, यानी फ्री फॉर्म सिलेक्शन जो कि आप अपना मन चाहे सिलेक्शन कर सकते हो। इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से जैसे मुझे ये नाइन को बस सिलेक्ट करना है तो आप इस तरीके से करके नाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये आपका नाइन सेलेक्ट हो चुका है। इसको इस तरीके से प्रेस करके आप जहाँ पे भी इसको मूव करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं नेक्स्ट ऑप्शन जो है सिलेक्शन ऑप्शंस करके। सबसे पहला यहाँ पे सिलेक्ट ऑल। सिलेक्ट ऑल का यूज़ हमने पहले भी देख लिया है, अभी भी हम लोग एक बार इसको देख लेते हैं। यहाँ पे अगर आपको ड्राइंग एरिया को सिलेक्ट करना हो तो सिंपली आपको यहाँ से प्रेस करना है। ये आपका सिलेक्ट ऑल हो चुका है। सिलेक्ट ऑल होने के बाद आप यहाँ से चाहो तो डिलीट करना हो तो डिलीट कर सकते हैं या फिर आप इसको कट भी कर सकते हो। तो यहाँ से फिलहाल मैं डिलीट के बटन को प्रेस करता हूँ तो आप ये देख पा रहे हो आपका ये ड्राइंग एरिया क्लियर हो चुका है। आपको बता दें कि आप MS Paint में अगर कुछ भी डिलीट करते हो उसको अगर वापस लाना है तो आपको कंट्रोल के साथ जेड प्रेस करना होगा। कंट्रोल जेड प्रेस करने से आपका होगा क्या कि ये आपका हो जाएगा अंडू। अगर आप शॉर्टकट के जरिए नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप कंट्रोल जेड करोगे तो ये आपका बैक आ जाएगा, जो भी आपका एक स्टेप आगे हुआ है उसको ये पीछे कर देगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट जो है हमारा इन्वर्ट सिलेक्शन। इन्वर्ट सिलेक्शन के लिए यहाँ से आपको कोई भी ड्राइंग को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से रेक्टेंगल को सिलेक्ट करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ जैसे मैं जी को सिलेक्ट करता हूँ, जी को सिलेक्ट करने के बाद फिर से यहाँ सिलेक्शन में जाते हैं और यहाँ से इन्वर्ट सिलेक्शन को समझते हैं। बेसिकली इन्वर्ट सिलेक्शन में होता यह है कि आप जिस एरिया को सिलेक्ट करके रखोगे या फिर जिस ड्राइंग को सिलेक्ट करके रखोगे आपका वही बस आपका स्क्रीन पे रहेगा, बाकी सारा आपका डिलीट हो जाएगा।
इस तरीके से सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से इन्वर्ट सिलेक्शन पे क्लिक करना है और आपको प्रेस कर लेना है अपने कीबोर्ड में डिलीट बटन। तो आप देख पाओगे ये आपका पेज का ड्राइंग पूरा क्लियर हो चुका है, बस जिसे आपने सेलेक्ट करके रखा था वो आपका प्रेजेंट है। फिर से एक बार यहाँ से इस पर प्रेस करते हैं तो ये आपका क्या होगा, अंडू होगा, यानी आपका जो लास्ट एक्शन है वो लास्ट एक्शन फिर से वापस आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन जो है आपका डिलीट का, जो कि अभी आपका हाईलाइट नहीं है, पहले आप सेलेक्ट कर लो फिर आप ये आपका ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाएगा। इस तरीके से सेलेक्ट करने के बाद आपका ये हाईलाइट यहाँ से हो चुका है, आपको सिंपली यहाँ से प्रेस करना है तो ये आपका डिलीट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप सिंपली डिलीट कर सकते हो। एक बार फिर से हम क्या कर लेते हैं, अंडू कर लेते हैं। यहाँ से हमारा जी आ चुका है और नेक्स्ट ऑप्शन को समझ लेते हैं। यहाँ से ये है ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन। ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन क्या होता है वो आप समझो। जैसे ही अब ये सिलेक्शन को सबसे पहले सिलेक्ट कर लेते हैं, अभी ये आपका जी सिलेक्ट हो चुका है। सिलेक्ट करने के बाद अगर आप इसे दूसरे ड्राइंग के ऊपर ले जाओगे तो आप यहाँ पे देखोगे कि आपका ये जो है साइड में बॉर्डर जो है आपका ये वाइट एरिया को भी सिलेक्ट कर लिया है। इसे हटाने के लिए आपको सिंपली यहाँ से क्लिक करना है ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन पे। आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन हो चुका है, देख रहे हो आपका जहाँ पे भी ये वाइट था ये आपका रिमूव हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से कंट्रोल जेड कर लेते हैं तो ये आपका फिर से जैसे आपने स्टार्टिंग किया था वैसा आपका हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल जेड से वहीं अगर आपका वापस होगा तो कंट्रोल वाई से आप रीडू कर सकते हो और इससे अंडू कर सकते हो। तो रीडू करना हो तो आप यहाँ से देखो आपका ये रीडू हो रहा है, और अंडू करना हो तो आप यहाँ से कंट्रोल जेड प्रेस करें या फिर इस पर क्लिक करें। नेक्स्ट है आपका क्रॉप। क्रॉप करने के लिए फिर से एक बार सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट कर लिया गया है। अब यहाँ से क्रॉप पे जैसे ही प्रेस करोगे देखो ये आपका क्रॉप हो चुका है। क्रॉप होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इसका आप पे साइज शो हो रहा है। को यहाँ से कंट्रोल जेड करते हैं, वापस आ चुके हैं। क्रॉप का बेसिकली ज़्यादातर यूज़ करते हैं हम लोग फ़ोटो को क्रॉप करने के लिए। फ़ोटो को क्रॉप करने के लिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो बनाने के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है क्रॉप का। नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे आपका रिसाइज। को भी समझने के लिए पहले यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आते हैं रिसाइज में। रिसाइज में जब आप यहाँ पे आ रहे हो तो आपको यहाँ पे एक परसेंटेज शो हो रहा है, दूसरा पिक्सल शो हो रहा है, ठीक है। परसेंटेज तो आप समझ जाओगे कि जैसे जो अभी आपका ये सिलेक्टेड एरिया है ये आपका भी हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। यहाँ से हॉरिजॉन्टल हंड्रेड परसेंट और वर्टिकल जो है ये आपका हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। ध्यान दे रहे हो। अगर आपको इसमें से अगर कुछ कम करना हो, जैसे मुझे इसका फिफ्टी परसेंट करना है, यहाँ से फिफ्टी टाइप करना है, तो आप यहाँ पे देखोगे एक चीज़ की आपका हॉरिजॉन्टल फिफ्टी कर रहे हैं तो आपका वर्टिकल भी फिफ्टी हो रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आपका यहाँ मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो पे टिक लगा हुआ है। अगर ये टिक आपका नहीं रहेगा तो आप इसमें देखो चेंजेस, जैसे मैं यहाँ ऊपर वाला को हंड्रेड रखता हूँ, नीचे वाला को फिफ्टी ही रखता हूँ, ठीक है। ये आपका हो चुका है। यहाँ से जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका ये रिसाइज हो जाएगा। ये तो आपने समझ लिया परसेंटेज का। वहीं अगर आपको पिक्सल में करना हो तो पिक्सल में भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको पिक्सल में पता होना चाहिए कि कितना बराबर कितना पिक्सल होता है, ठीक है। तो आप यहाँ से पिक्सल को भी कर सकते हो। जैसे अभी हमारा सिलेक्टेड एरिया जो है आपको हॉरिजॉन्टल 293 पिक्सल है और वहीं वर्टिकल 138 पिक्सल है, ठीक है। पिक्सल का नॉलेज हो तभी आप पिक्सल वाला करें, बाकी परसेंटेज का भी आप कर सकते हो ईजिली।
नेक्स्ट आपका यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, इसका अगर आपका यहाँ पे अगर इमेज देखोगे तो हॉरिजॉन्टल में क्या होगा, अगर इसे आप हॉरिजॉन्टल करते हो, जैसे मैं इसे करता हूँ 99, जैसे ही आप 99 करोगे तो आपको यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, please enter a valid number between minus eighty nine and eighty nine. तो आपको इस दोनों के बीच में ही नंबर रखना है। तो हमने यहाँ क्या ले लिया था 99, तो हमें यहाँ पे कुछ और ले लेना, जैसे यहाँ ले लेते हैं 50, हॉरिजॉन्टल 50 ले लिया गया है। और जैसे ही ओके करेंगे तो आप इसको देखो ये आपका किस तरीके से हो चुका है, देखो आप, ठीक है। इसे आप यहाँ से कंट्रोल जेड करते हैं, ठीक है। फिर से एक बार इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फिर से आप यहाँ पे चल जाओ और इस साइज में, और अब समझते हैं यहाँ पे वर्टिकल। अभी ये वर्टिकल को अगर 50 डिग्री पे किया जाए तो कैसा आता है वो देखते हैं। वर्टिकली ये अभी आपका ये आ रहा है, ठीक है। यहाँ से इसे कट करते हैं। I hope कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे। यहाँ से कंट्रोल जेड करते हैं, वापस हमारा ये पहले जैसा हो चुका है। अब यहाँ से रोटेशन को समझते हैं। रोटेशन को समझने के लिए भी आपको यहाँ से सिलेक्शन करना पड़ेगा। तो यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से रोटेशन को समझते हैं। अगर आपको रोटेशन 80 डिग्री राइट करना हो तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करें तो ये आपका 80 डिग्री राइट हो चुका है, ठीक है। कभी-कभी आपका इस तरीके से आएगा तो आप इसे इस तरीके से खींच करके भी इसको सही कर सकते हैं, ठीक है। फिर से यहाँ रोटेशन पे आते हैं। अभी आपका ये राइट हुआ 90 डिग्री। तो इसी तरीके से आप यहाँ रोटेशन का 80 डिग्री और रोटेट 180 डिग्री करोगे तो ये पूरा क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। अगर फ्लिप वर्टिकल करोगे तो यहाँ देखो ये, ये फ्लिप वर्टिकल हो चुका है। वहीं इसे अगर फ्लिप हॉरिजॉन्टल करोगे तो ये आपका हॉरिजॉन्टल फ्लिप हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से आप इसका चेंजेस कर सकते हो। यहाँ से कंट्रोल जेड प्रेस करके इसे बैक कर लेते हैं। यहाँ पे बैक हो चुका है। तो आपने यहाँ पे इमेज ग्रुप के सारे ऑप्शन को अच्छे तरीके से समझ लिया। तो अब बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं यहाँ पे जो है आपका पेस्ट, कट, कॉपी। सबसे पहले सिलेक्शन को कर लेना। सिलेक्शन करने के बाद ही आपका यहाँ से कॉपी पेस्ट हो पाएगा। तो अभी ये आपका सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड है तो आपको अगर कॉपी करना हो तो यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करें। उसके बाद पेस्ट करना हो तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करें, ये आपका पेस्ट होके आ रहा है। जब तक ये आपका सिलेक्टेड है अब इसको जहाँ चाहे वहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। फिर से पेस्ट कर लेते हैं, ये आपका आते जा रहा है। इस तरीके से आप कर सकते हो। वहीं अगर आपको शॉर्टकट बता दें कि कॉपी कैसे करना हो तो कॉपी के लिए आपको सिंपली कंट्रोल के साथ सी दबाना है, कॉपी हो जाएगा। और पेस्ट के लिए कंट्रोल के साथ वी दबाना है तो ये आपका पेस्ट होते जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हो। यहाँ पे आपने कॉपी पेस्ट को समझ लिया, आप कट को भी समझ लेते हैं। कट में क्या होगा कि ये आपका एक्चुअली कट हो जाएगा। जैसे अभी आपका ये वाला सिलेक्टेड है, इसे हमें क्या करना है, कट करना है। तो कंट्रोल के साथ एक्स प्रेस करोगे तो ये आपका कट हो चुका है, ठीक है। कट होने के बाद ये जो है आपका रैम में स्टोर हो जाता है। इसे अगर कंट्रोल के साथ भी प्रेस करोगे यानी पेस्ट पे क्लिक करोगे या फिर आप इसे पेस्ट करोगे तो ये आपके सामने आ जाएगा, जैसा कि आपके सामने आ चुका है, ठीक है। इस तरीके से आपको सिंपली पेस्ट पे क्लिक करते जाना है, ये आपका आते जाएगा। क्लिपबोर्ड में जितने ऑप्शन थे सारे ऑप्शन को भी अच्छे तरीके से समझ लिया है, ठीक है। आपको बता दें कि आपने होम टैब के अंदर आने वाले क्लिपबोर्ड, इमेज, टूल्स, शेप्स और कलर्स, ये सारे ऑप्शन को हमने डिटेल में देख लिया है। तो बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट टैब जो है वो है व्यू करके।
अगर सर आप व्यू में यहाँ पे आओगे तो व्यू में आप यहाँ पे देखोगे जूम इन जूम आउट, जिसको हमने पहले भी देख लिया है। आप यहाँ से भी नीचे से भी कर सकते हो जूम इन जूम आउट, ठीक है। आप यहाँ से एक बार फिर से जूम इन पे क्लिक करो तो आपके सामने यहाँ देखो ये आपका जूम होते जा रहा है और यहाँ पे आपको मेंशन हो रहा है कि ये आपका 300% है। जूम आउट करोगे तो ये आप जूम से बाहर निकलते जाओगे, तो अभी आपका ये 100% है। फिर जूम आउट करोगे तो ये और स्मॉल होते जाएगा। जूम आउट में आपका स्मॉल होगा और जूम इन में आपका लार्ज होगा। अगर आप इस पेज को जूम करके आप 200 कर दिए हो, ठीक है, आप सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है तो ये आपका जूम ऑटोमेटिक 100 हो जाएगा। और आपको पता होना चाहिए कि 100% ड्राइंग एरिया जो आपका ये बेस्ट रहता है। तो नेक्स्ट ऑप्शन है रूलर करके। आप जैसे ही यहाँ पे रूलर पे क्लिक करोगे तो, तो आपको यहाँ पे रूलर का सिंबल शो हो रहा है, आप यहाँ से इसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से सबसे पहले कंट्रोल ए करके ऑल सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद यहाँ से डिलीट करते हैं, ये एरिया आपका सेलेक्ट। अगर आपको यहाँ से कुछ सिलेक्शन करना हो तो आप यहाँ से सिलेक्शन कर सकते हैं, जैसे इस तरीके से कुछ करना हो। वहीं यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन जो है ग्रिड लाइंस करके, इस पर क्लिक करते हैं तो आप देखोगे आपके सामने छोटा छोटा स्क्वायर बॉक्स आ चुका है। आपने इस तरीके का पेज को मैथ में जब आप ग्राफ पढ़ रहे होगे तो आपने देखा होगा, ठीक है। कई बार जो है इस तरीके का जब कोई आर्टिस्ट एक परफेक्ट ड्राइंग करना चाहता है वहाँ पे वो रूलर का भी यूज़ करता है और ग्रीन लाइन का भी यूज़ करता है ताकि उसका ड्राइंग परफेक्ट बने। ये आपका स्टेटस बार है। स्टेटस बार आपका यहाँ नीचे में जो आपको यहाँ पे टास्क बार से जस्ट ऊपर में जो आपका एक आ रहा है इसे ही स्टेटस बार बोला जाता है। और ये आपका स्टेटस बार पे जैसे ही आप टिक रहेगा तो आपका यहाँ पे शो होगा और यहाँ से आप अनटिक कर दोगे स्टेटस बार आपका शो नहीं हो रहा है। स्टेटस बार अगर आपका शो नहीं होगा तो आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, तो आपको पता नहीं चलेगा आपका पेज कितना परसेंट जूम है कितना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से क्लिक कर लेते हैं स्टेटस बार। यहाँ पे डिस्प्ले में फुल स्क्रीन और थंबनेल ऑप्शन को समझने के लिए यहाँ पे सिंपली कोई एक ड्राइंग कर लेते हैं। यहाँ से होम में जाते हैं और यहाँ से कुछ ड्राइंग कर लेते हैं, ठीक है। जैसे हमने यहाँ से कुछ ड्राइंग कर लिया है आपको समझाने के लिए, जैसे व्यू पे जाते हैं। व्यू पे जाने के बाद अगर आपको फुल, जैसे ही आप फुल स्क्रीन पे क्लिक करोगे तो आप ये देख पा रहे हो आपका ये ड्राइंग जो है फुल स्क्रीन पे शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ से स्केप दबा दे ताकि आप वापस फिर से ड्राइंग एरिया पे आ पाओ। नेक्स्ट है आपका थंबनेल। थंबनेल को समझने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से जूम करना होगा। यहाँ से इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। उसके बाद जैसे ही आपका ये ड्राइंग एरिया जूम हो जाएगा, ये आपका थंबनेल ऑप्शन जो है एक्टिवेट हो जाएगा। अब जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से शो होगा। ये आपका जो है थंबनेल यहाँ पे कुछ इस तरीके से शो होगा, ठीक है। यहाँ से इसे चाहो तो कट करना चाहो तो आप यहाँ से कट कर सकते हो। एक्चुअल में ये काम क्या करता है कि आप जब ड्राइंग करते हो तो आपका ये ड्राइंग करते करते पेज काफ़ी बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो वो आपको शॉर्ट में दिखाने के लिए यहाँ से थंबनेल का यूज़ करके आप शॉर्ट में देख सकते हो कि आपका ड्राइंग किस तरीके से बना है, ठीक है। वो आपको एक ही पेज में आपको यहाँ से दिखा देगा, ठीक है।
और यहाँ से आप इस तरीके से कर भी सकते हो। और साथ में अगर आपको यहाँ से क्लोज करना हो तो सिंपली आप यहाँ से क्लिक कर दें, ठीक है। लाना हो तो फिर से यहाँ पे क्लिक कर दे और एक बार क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से तो वापस आ जाएगा, ठीक है। और फिर थंबनेल पे फिर से दोबारा क्लिक करोगे तो, करोगे तो ये वापस चले भी जाएगा, ठीक है। यहाँ से पेज को नॉर्मल करते हैं। नॉर्मल करने के लिए यहाँ से सिंपली इस पर क्लिक करते हैं हंड्रेड पे, तो ये आपका पेज हंड्रेड परसेंट पे आ चुका है, जो कि परफेक्ट पेज साइज रहता है।
I hope कि दोस्तों यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इसी तरीके का वीडियो लगातार इस चैनल पे मिलते रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहें और व्यस्त रहें।